कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बिल आइकॉन दबाएं खूटी में एक बार फिर पत्तलगडी समर्थुकों के एक्टिव होनी की खबर है प्रभात कबर की टीम जमेनी परताल के लिए खूटी का रुक कर रही है प्रभात खबर अपनी पड़ताल में उन गाउं तक पहुँच रहा है जहां से पत्थलगड़ी समर्थकों के एक्टिव होने की खबर आ रही थी खुटी में पत्थलगड़ी की आहाट एक बार फेर आ रही है इस बार चर्चा है कि वैसे इलाके जिन इलाकों में अच्छा मद्दान हुआ है या वैसे लोग जो मद्दान के लिए निकले हैं उन्हें भी अब पत्थलगड़ी समर्थक टार्गेट कर रहे हैं खबर है कि कुछ लोग जो लोग वोट दे कर आये थे उनका सामाजिक भहिशकार किया जा रहा है खबर है कि उनसे कुछ मुआपजा भी लिया जा रहा है कई जगों पर 500 रुपय तक के मुआपजी की खबर है इस खबर के बाद हम पड़ताल करने निकले हैं खूटी के वैसे इलाके में जहां से ये खबर आये है आईए मैं सीधे आपको उन इलाकों तक लेकर चलता हूँ और बात करने की कोशिश करेंगे कुछ ग्रामिनों से अधिकारियों से जब प्रभात खबर में पत्थल गड़ी समर्थों को कि सक्रिय होने की खबर चपी तो प्रसासन एक्टिव हुआ प्रभात खबर की टीम के पीछे सीओ दलबल के साथ निकले समझने की कोशिश करेंगे कि क्या चल रहा है इस इलաके में और वो आये हुए है जाच करने के लिए हैं जब जमीनी अग्यकरतम को पता चल रहा है कि कुछ लोग जो चाह रहे हैं इसको लाब नहीं लेना चाह रहे तो हम मेरा कहना है कि अगर नहीं लेना चाह रहे हैं तो हम खूद जो है सरकार खूद आए और इसी के ताथ जो है हम गाव में जाना चाह रहे हैं आज आए भी है स्थल में और देखना चाह रहा है कि आखिर क्या उन लोगों की मंसा है यानि क्या चाहते हैं सरकार से क्या पेंसन के सिवीर हो रहे हैं और पेंसन धारीयों का पहचान किया जा रहा है कि इसको वाकशे में जरूरत है तो ग्रास रेट रूट लेवल पे हम लोग यह पता करने के लिए प्रशासन इनके घर आके लाब को दें चीज बताएं समस्या क्या रही है जैसे इस इस इसे लोग हैं जिनको आपने लाब देने की कुछिश के लाब मिला है लोग क्यों नहीं आ रहे हैं मतलब लोग क्या कहते हैं उनका डर क्या है आज इसी का भौतिक निरिक्षन के लिए हम आये या स्थल में आये हैं लोगों से रूबरू होना चाहते हैं प्रभात कभर की टीम ने लाबूदा हाबूडी हांटीं चेली संगसान सहित दर्जनों गाउं का दौरा किया सीओ भी पूरे मामले के जाज के लिए हाबूडी पहुंचे यहां ग्रामीनों ने पहले बात करने से इंकार कर दिया फिर अपनी समस्य आइगिनाने लगे बताया कि कैसे अब तक कोई सरकारी स्विधा इन गाउं तक नहीं पहुंची गाउं में पत्थलगड़ी समर्थ को करेक्टिव होने के और समाजिक बहस कारण करने के बाद पर सबने चुपई साथ ली जब हमने गाउं के सुनीता दिवी से बात किया तो उन्हों ने भी गाउं में सब कुछ ठीक है कहकर टाल दिया ि एले पर डार यहां कि इसमना बच्चा लोगे इसकोल में कर दोना के लिए जब बच्चा आता स्कूल को गाउं में और तुट दर्स देंे को लेकर को ने गाउं में अभी जादर लोग बात करने से कत्राते हैं कैमरा देखकर दूर भागते हैं पथलगड़ी पर चर्चा नहीं करते लेकिन कई गाउं वाले दबी जुबान में या मानते हैं कि बैठक होती है चर्चा होती है उन्हें डर है कि जरकार उनकी जमीन न छीन ले इस वक्त पथलगड़ी के आप खुटी में इसलिए भी तेज है क्योंकि पथलगड़ी की एक साल पूरे हो रहे कई इलाके ऐसे हैं जहां पथलगड़ी इसी वक्त की गई थी पिछले साल इस वक्त चर्चा है कि उसकी सालगिरह मनाई जाएगी और इस वक्त मुंडाओं में एक परंपरा भी है कि वो पथल धोते हैं पुरवजों के जो पथलगडी की उनकी परंपरा है उसका पालन करते हैं कई गाओं में इस वक्त ये परंपरा चल रही है और ये बताते हैं लोग की पथलगड़ी पर जब इस तरह की परंपरा होती है तो लोग आपस में बात करते हैं और यही कारण है संभावता पुलिस भी ये मानती है कि पथलगड़ी को लेकर एक फिर से चर्चा हो रही है कि लोग बहुत भोले भाले हैं और उस तरह के आदमी चाहिए हो जो उसको आपना आदमी मानते हो और समझाने के मैं छहमता रखते हो इस इलागे के लोग अपनी भासा हैं पते हैं आप लोग जब पूछ ताज करने के लिए जाते हैं तो कितनी जानकारी निकल के सामने आती आपकी क्या-क्या समस्या है है सबसे बड़ी बात हमें कि हम लो को भासा की है बासा की आम नहीं जानते हैं और उनको अपना बात समझनें पाते हैं या उनका बात समझ नहीं पाते हैं तो सबसे बड़ा प्रोब्लम है भासा की जिसे भाष्टा की समस्या तो एक हो ही गई दूसरा ये है कि जब आप जो आपके लागे के चौकेदार लोग भी है जो लोग वहां रहके काम करते हैं उनसे सुचना है मिल पाती नहीं मिल पाती है चकदार लोग का सबसे बड़ी समस्या है कि उनको उसी समाज में रहना है और कहीं न कहीं उन कि किसी बात को लेकर के गुपनियता को अगर हम लोग को पुलिस तक पहुंचाएंगे तो हमको समाजी बश्तकार कर सकता है हाल के दिनों में इन इलाकों में कई जगों पर पत्थल गड़ी हुई है सीयों के गाओं पहुंचने के बाद भले ही ग्रामीन ये सिकायत कर रहे हैं कि उनके पास सरकारी योजनाय नहीं पहुंचती लेकिन इन ही गाओं में लोग सरकारी योजनाओं का विरोध कर रहे हैं प्रधान मंत्री, क्रिशी सम्मान निधी योजना और मुख्य मंत्री क्रिशी जैसे योजनाओं का लाप महचाने के लिए सरकार को काफी मुशकत करने पड़ रही है लोबोदा, हाबोडी, सहित कई गाओं में ग्रामिनों ने फॉर्म नहीं लिया पूर्वसान सत्या अदर्स गाओं में भी चंद लोगों नहीं फॉर्म बरा है खूटी में अब तक सिर्फ 500 किसानों ने इन योजनाओं का लाब लिया प्रभात खवर ने खूटी के कई गाओं का दोरा किया ग्रामिनों से बात किये पहले बार नहीं है जब प्रभात खवर खूटी से ग्राउंड रिपोर्ट कर रहा है इससे पहले भी हमने खूटी के समस्या आप तक पहुचाई है इस परताल में हमने क्या पाया, क्या दिखा प्रभात खवर की ब्यूरो प्रभमुक आनन मोहन से हमने इस पर विस्तार से बात जीत की और खूटी की मौजूदा समस्या को समझने की कोशिश की खूटी में कई बार प्रभात कबर ने रिपोर्टिंग की है प्रभात कबर ने जो जमीनी हकीकत है वो आप तक पहुचाने की कोशिश की है एक बार फिर पत्थलगडी की चर्चा है और हमारे साथ आनन्द मोहन है प्रभात कबर के ब्यूरो प्रमुक है अनन्द बिया कई बार हम लोगों ने खूटी पर रिपूर्टिंग किये है इस बार फिर एक बार चर्चा हो रही है पथल गड़ी की पथल गड़ी टू रिटरंस कहा जाए या नहीं कहा जाए नहीं अभी मुझे बहुत यह नहीं लगता है कि रिटरंस पथल गड़ी है और यह जो यहां इस शेत का परंपराओं से जुड़ा हुआ एक पहलो जिसको एक अलग रूप दिया गया है और यह पथल गड़ी हम लोग अभी पूरे गाउं के इलाके में घुमकर काया है तो देखें गाउं गाउं में पथल गड़ी है सिमांकन का पथल गड़ी है और लोग वैसे लोग जो पथल गड़ी को लेका रांदौरत है वह लोग एक ठीव हो गया है शेतों से मिल रही है कि जहां पर इस इलाके में जिस समय पथल गड़ी उआ और एक बर्स पूरा होने के फिर लोग के का जुटान हो रहा है लोग जूटेंगा ऐसे सी सुचना है करी इलाकों में और उन्हीं को छानबीन करने के उन्हीं चीजों को तथ तक जानने के उनके जमीनी हकीका जानने के लिए हम यहां पर पहुंचे तो ततकाली रूप से अभी मुझे जो सुचना हम लोगों को तक मिली है एक दो जगा पर ऐसी गैदरिंग की ऐसे जुटान की संभावना है अच्छा सरकारी योजनाओं को लेकर क्या आइस्तेति मतलब मुख्यमंतरी किसान सम्मान ने दी योजना यह यह योजना पहुच रहे हैं बात्चीत हुई से उन्होंने क्या बात कि बड़ा ही चौकाने वाली चीजें दो चीजें हम लोगों को आई एक तो जो अभी ततकाल मुख्यमंतरी योजना जो चल रहा जिसके लिए पूरा परसासन लगा हुआ है कि किसानों को पैसान के खाते तक पहुंचे तो कई लाकों में लोग लोगों से जब रशीद मांगा गया लगान रशीद होगर मांगा गया उनसे बैक एक अकांट लोग देने के लिए तैयार हो पाएंगे क्योंकि हम लोगों से खितित्य तो है पूरिज अब ह вони से यहां आज हे जो जो लोग जैसे पुलिस अधिकारी उनको भासा की खूब समस्या है अगर जाते हैं गाउं में पता करने के लिए कि क्या हुआ है बैठक में क्या फैसला लिया गया क्यों आप लोग विरोध कर रहे हैं समझाने की कोशिश करतें तो वह स्थानिय भासा में मुंडारी में बात क सबस्षाब गाव तो यह समस्या करते है तो यह बनी है अप तक और अधिकारी खारते हैं उनके साथ बासा की निए तो यहां और वो इनकी बात को नी समझ पा रहे हैं यह दिक्कत था और यह तो हम लोग पतक है कि जब कर रहे हैं जब हम लोगों के सामने लेकिन चीजें सामने आ जाती है इसा नहीं है कि अधिकारियों को पता लेकिन जो एक अर्चन वह तो इस पर भी ध्यान देने की जवड़ात है कैसे लोगों को यहां पर रखा जाया जाए जो गाओं के हो समाज के हो उनके बात उनको समझ में आ रही हो इस पर फोकस करने की जोरत मेरा आखरी सवाल है पूरा पतलगड़ी का अंदोलन है अब किस त इक तरह से समापन की तरफ है और कभी कभी बीच में इस तरह के मुद्दे हैं वोट से रहेंगे या फिर यह कहें कि दोबारा आने की संभावना है पतलगडी समर्थक जो है वो दोबारा एक्टीव हो रहे हैं किस तरफ जा रहा है यह मैं देख कर जो समझ रहा हूं एक किसम स समाजिक किसम और समाजिक संकृष्टिक रूप से जुड़ा हूँ पहलू है, जिसको की परषासरं को भी और सरकार को भी बहुत टेक्टफय टेकल करने की जौरत है, आप इनके परंपराओं को संस्कृति को समंझते हूए देखने की जौरत है, दूसरी और एक जौरत है कि तो बहुत पैनिक होने या बहुत इसको लेकर के बहुत तबाव या इसको कहें कि एक परसाशनी का और जिसको तंद्र का वह होता है वह अभी इस गाओं के लाके भी नहीं एक भ्रम किस्तिति ग्रामीनों में जिसे दूर कैसे किया जाए इसको मिल वैट करके सोचने के होगा जब संबाद होंगे तो बहुत दूर तक जाता पुझे नहीं दीख रहा है यह कुरा मामला लेकिन यह है कि इनको सब्बाद से आप जितना जल्दी रूट आउट करेंगे जितना जल्दी इसको खत्प करेंगे वह समाज के लिए और इस इलाके के लिए बड़ी सुं बेहतर है लेकिन अगर समय रहते हम उन समस्याओं को नहीं समझ सके तो संबाव है कि यह समस्या और बड़ी हो जाए करेंगे बड़ी हो जाए